Atiq Ahmed का एनकाउंटर करने वाले अफसर के लिए खुलेंगे स्वर्ग के द्वार, बीजेपी नेता का बयान। नमस्कार दोस्तों, मैं रतन सिंह और आप सभी का Trigger Newz में स्वागत है। यूपी के बलिया में भाजपा के पूर्व सांसद हरिनारायण राजभर ने mafia atiq ahmad को लेकर बड़ा बयान दिया है। बीजेपी नेता ने कहा कि atiq ahmad को जेल से निकालकर उनका एनकाउंटर कर देना चाहिए। उन्होंने कहा कि जो भी अधिकारी अतीक का एनकाउंटर करेगा, भविष्य में उसके लिए स्वर्ग का सीधा दरवाजा खुल जाएगा। बीजेपी के पूर्व सांसद हरिनारायण राजभर ने कहा कि उमेश पाल हत्याकांड में शामिल सभी शूटरों का एनकाउंटर होना चाहिए। atiq ahmad ने जेल में रहते हुए उमेश पाल की हत्या का षड्यंत्र किया और साजिश करके हत्या कराई है। atiq ahmad ने सैकड़ों हत्याएं की है, गरीबों की जमीन लूटी है। atiq ahmad को आज एनकाउंटर का भय है, ये बहुत दुख की बात है। उमेश पाल हत्याकांड में शामिल सभी शूटर का एनकाउंटर होना चाहिए। atiq ahmad को भी जेल से निकालकर एनकाउंटर करना चाहिए, तभी कानून व्यवस्था कायम रहेगी। atiq ahmad का जो अधिकारी एनकाउंटर करेगा, भविष्य में स्वर्ग का सीधा दरवाजा खुल जाएगा। बीजेपी नेता ने इस दौरान सपा महासचिव रामगोपाल यादव के बयान पर भी प्रतिक्रिया दी और कहा कि रामगोपाल यादव ने अपनी सरकार में अपराधियों को जन्म दिया है, उन्हें अपराध करना सिखाया है। ये आज भी इन अपराधियों के समर्थन में बोल रहे हैं। मुलायम सिंह यादव का परिवार इस तरह के तत्वों को बढ़ावा देता है। ये हत्याओं के व्यापारी हैं, ये लोग तो बोलेंगे ही। हरिनारायण राजभर ने सुबह सपा अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर पर भी निशाना साधा और कहा कि ओम प्रकाश राजभर अपराधियों का साथी है। वह मंच पर कहते हैं कि उत्तर प्रदेश के सारे माफिया उनको सलाम करते हैं। मुख्तार अंसारी का बेटा ओम प्रकाश राजभर के दल का विधायक है। वो कहते हैं कि कुछ भी हो जाए मुख्तार अंसारी से संबंध खत्म नहीं होगा, माफियाओं का माफिया है। बहुत दुख की बात है कि योगी सरकार में ये बाहर घूम रहा है, इसको तो बहुत पहले ही जेल में चले जाना चाहिए था। बीजेपी नेता ने कहा कि राजभर और उनके बेटे व्यापारियों और डॉक्टरों से धन उगाही कर रहे हैं, वो पुलिस की सुरक्षा में अपराध कर रहा है। यदि इस समय सरकार ने ध्यान नहीं दिया तो प्रयागराज जैसी घटनाएं होनी संभावित है। कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए ओम प्रकाश राजभर व उनके दोनों बेटे को जेल में रखना जरूरी है। उन्होंने कहा कि ओम प्रकाश राजभर का बीजेपी से गठबंधन नहीं होगा, जो गठबंधन करेगा भाजपा कार्यकर्ता वोट नहीं करेगा। Bureau report, Trigger News.